नमस्कार स्वागत आपका हमारे चैनल के इस खास पेशकश में जहां हम आपको ये बताते हैं कि आज का आपका पूरा दन किस तरह से व्यदीत होने वाला है जी हां आपको बता दें कि राशी फल का व्यक्ति के जीवन में बहुत महत्व बताया जाता है राशी के जरिये ना केवल व्यक्ति अपने स्वभाव के बारे में जान सकता है बल्कि अपने आने वाले भविश्य के बारे में भी जानकारी को प्राप्त कर सकता है अगर आप जानना चाहते हैं कि आपके जीवन में बाविश्य में किस तरह की घटनाएं घटित हो सकती हैं तो इसके लिए आप जोतिश का सहारा ले सकते हैं जिहां ग्रहन अक्षत्रों की चाल के अधारत और राशीफल का निर्मान किया जाता है ग्रहन अक्षत्रों की चाल में हमेशा ही बदलाव देखने को मलता है जिसकी वज़ा से विक्ति के जीवन में भी कई तरह की बदलाव होकर गुजरना पड़ता है जिहां अब आपको बता दें कि आज 23 अगस्त रविवार का शुब दिन है ऐसे में कुछ राशियों के उपर सूरे देव का शिर्वात बन सकता है तो चलिए आपको बताते हैं आज का दन आपके लिए कैसा रहेगा आज का दन आपकी जीवन में क्या-क्या परिवर्टा लेकर आ सकता है शुरुआत करेंगे मेश राशी के साथ तो बताया जा रहा है कि मेश राशी वाले जातकों के अब लंबे समय से रुके हुए काम पूरे हो जाएंगे प्रॉपर्टी के मामले में दन बहुत अच्छा रहा है अगर आपने कोई काम शुरू किया है तो उसमें आपको लाब सरूर मिलेगा प्रॉपर्टी को खरीदने में आपको सफलता मल सकती है वहें शिक्षा से जुड़े हुए चात्रों को आज कोई बड़ी सफलता मिलने क योग बने हुए हैं व्रिशब राशी आज आपके प्यार की गाड़ी तेजी से आगे बढ़ेगी आज का दन आपके लिए पहुत जादा बहतरीन रहने वाला है ना केवल कारे शेत्र में बलकी निजी जुन्दगी में भी आज का दन आपके लिए खुशनमा रहेगा हद स के ज्यादा किसी पर भरोसा करना आपके लिए हानी कारक सद्ध हो सकता है नए कारियों की शुरुवात ना करें मिथोन राश्ची आपको आज शारेरिक और मानसिक रोप से प्रसंदता का अनुभव होगा आज आपका मन पहुत उत्साहित हो सकता है जिसकी वज़ा से कारे शेत्र में भी हर काम को समय रहते आपने प्टा लेंगे आपके काम की प्रस्षणशा की जाएगी सोच समझ कर अपने विवेक से कार्वे करते हुए आगे बढ़ें अगर नए काम की शुरुवात करने की सोच रहे हैं तो आगे चल कर आपको काफी जादा वायदा भी होने वादागे में अचानक की गिरावट आशकती है करक राशी है आज आप अपने इच्छां को दर्कनार ना करें स्वास्ती के प्रती सतर्क रहें अधिक तला भुला भूजन ना करें सिंग राशी परवार के किसी बात को लेकर तनाव बना रह सकता है मांसिक शांती के लिए तनाव के कारणों का समाधान जरूर निकाले प्यार के मामले के लिए दन अच्छा बताया जा रहा है कन्या राशी आज आपको कोई बड़ी खुश खबरी मिल सकती है पारिवारिक जीवन में सुख और सम्रध्धी आ सकती है आज आप अपना कर्ज चुकाने में काम्याब हो जाएंगे और कोई अच्छा व्यक्ति आपके जीवन में टकरा सकता है चली अब जानते हैं तोलाराशी का क्या हाल है तो आपको बता दें कि आज आपकी द्वारा किया गया हर कारे सफल हो जाएगा पिता के स्वास्ते को लेकर परिशान होने की अब विल्कुल भी जरूत नहीं है परिवार का वातवरन खुश नुमा रहेगा और कारे शेत्र में आपका खूब मन लगेगा घर परिवार और निजी जिन्दगी से जुड़े कुछ खास काम आज आप पूरे कर सकते हैं चलिए अब बताते हैं आपको व्रिश्चक राशी के बारे में तो आज को दन आपके परिवार के लिए अच्छा बताया जा रहा है अपने बजट को संदुलत रखें खर्च को सही तरीके से करें तरक्की कायम रहेगी धानू राशी आज आप ऐसे स्रोट सरजित कर सकते हैं जिसके बारे में आपने पहले कभी सोचा भी नहीं होगा मनोबल बढ़ आपका आत्म विश्वास पढ़ेगा मान प्रतिष्ठा में व्रिद्धी का योग बनेगा पारिवारिक सदस्यों के साथ मनमुटाफ हो सकता है मकर राशी जिहां आपको बता दें कि मकर राशी वाले लोगों को आज आर्थिक लाब हो सकते हैं मान सिक्ता आपकी बढ़ सकती है और अब आप अपने बलबूते पर कुछ नयाग कर दिखाएंगे स्वास्ते के प्रती सावधान रहें कुम्बराशी आज आप सादा तर फैसले कुछ से में ले सकते हैं इससे आपको नुकसान हो सकता है मित्रो परिवार जनों के साथ संबंधों में कुछ करवाहर उत्पन हो सकती है आपका मन सामाचिक कार्यों की तरफ रहेगा अपनी प्रतिभा का पूर्ण लाप ले सकते हैं शरिय वंत में आपसे बात करते हैं में राशी के बारे में तो आपको बता दें कि आज किया गया निवेश आपकी संब्रद्धी और आर्थिक सुरक्षा में जाफा करेगा दनों नत्ति कारक बताया जा रहा आई संपत्ती के लिए भी शुब रह सकता है मेहनत सफल होगी कोट केच्वरी के कार्यों में साफधानी बढ़ते तो ये ताजगार रशीफल